अगर आप NSDL payment bank का सीएसपी, इसका मिनी ब्रांच, इसका सीएसपी पॉइंट ग्राहक सेवा केंद्र खोलना चाहते हैं तो आज का यह वीडियो आपके लिए है। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप NSDL Payment Bank के बैंक बीसी किस प्रकार से बन सकते हैं, किस प्रकार से आप NSDL Payment Bank का ग्राहक सेवा केंद्र खोल सकते हैं। अगर आप NSDL Payment Bank का ग्राहक सेवा केंद्र इसका बीसी पॉइंट खोल लेते हैं तो आप NSDL Payment Bank से रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज हैं, जैसे अकाउंट ओपन करना, इसके अलावा मनी विड्रॉल करना, इसके अलावा कैश डिपॉजिट करना, इसके अलावा इंश्योरेंस करना, इसके अलावा मनी ट्रांसफर करना, ये सारे काम आप कस्टमर को प्रोवाइड करवा सकते हैं। NSDL Payment Bank का बीसी पॉइंट लेने के बाद यहाँ पर आप जितनी भी सर्विसेज कस्टमर को प्रोवाइड करवाते हो, यहाँ पर आपको हर एक सर्विस पर बैंक की तरफ से कमीशन भी दिया जाता है। अगर आप NSDL Payment Bank का बीसी पॉइंट ले लेते हैं तो आप यहाँ से अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। अगर आप भी NSDL Payment Bank का ग्राहक सेवा केंद्र इसका सीएसपी सेंटर खोलना चाहते हैं तो आप किस प्रकार से खोल सकते हैं, तो उसका कंप्लीट प्रोसेस जानने के लिए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन की ओर।
आपको NSDL Payment Bank का बीसी पॉइंट लेने के लिए, सीएसपी लेने के लिए, उसके लिए ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको इस वाली वेबसाइट पर आना है। इसका जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब आप यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले आपको NSDL Payment Bank के बारे में थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ कि आखिर NSDL Payment Bank क्या है और ये कब से रन कर रहा है। तो उसके लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा अबाउट अस का, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप इसको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे। नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको एक सेक्शन मिलेगा जर्नी का। आप जर्नी पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर यह जो NSDL संस्था है वो उन्नीस सौ छियानवे से रन में है और 2004 के अंदर इस वाली संस्था ने पैन कार्ड अलॉट करना स्टार्ट कर दिया था और आज यह पैन कार्ड के मामले में दुनिया की सबसे नंबर वन कंपनी बन चुकी है, जो कि NSDL डिपार्टमेंट है। NSDL डिपार्टमेंट से ही आजकल ज्यादातर जो पैन कार्ड है वो NSDL डिपार्टमेंट से ही इश्यू किए जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो। इसके अलावा NSDL जो डिपार्टमेंट है उसने 2018 में अपना खुद का एक प्राइवेट बैंक लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है NSDL Payment Bank. आप इस बैंक का सीएसपी अगर आप ले लेते हैं तो आप इस पर ट्रस्ट कर सकते हैं, क्योंकि यह जो संस्था है, यह जो डिपार्टमेंट है वो बहुत ही ट्रस्टेबल है। इसके अलावा यह तो बात हो गई इसकी जर्नी के बारे में। इसके अलावा अब बात करते हैं कि अगर आप यहाँ पर NSDL Payment Bank का बीसी पॉइंट ले लेते हैं, आप इसका ग्राहक सेवा केंद्र खोल लेते हैं तो आपको यहाँ पर कौन कौन सी सर्विसेज मिलेंगी। तो सर्विसेज के बारे में जानने के लिए सबसे पहले आप प्रोडक्ट पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा सेविंग अकाउंट्स का, मतलब आप किसी भी कस्टमर का यहाँ पर सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इसके अलावा करंट अकाउंट ओपन कर सकते हैं।
उसका म्यूचुअल फंड में पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं, मतलब म्यूचुअल फंड अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इसके अलावा डोमेस्टिक मनी ट्रांसफर आप कर सकते हैं, इसके अलावा ट्रेडिंग अकाउंट खोल सकते हैं, इसके अलावा प्रीपेड कार्ड आप कस्टमर का बना सकते हैं। मतलब ये जो सारी सर्विसेज हैं, ये जो सारे प्रोडक्ट हैं, वो आप अगर आप एक बीसी पॉइंट ले लेते हैं तो आपको ये सारे प्रोडक्ट यहाँ पर मिलने वाले हैं। इसके अलावा यहाँ पर यह जो बीसी है, अगर आप बीसी ले लेते हैं तो बीसी के लिए आपके पास जरूरी नहीं है कि आपके पास कंप्यूटर होना चाहिए, लैपटॉप होना चाहिए, तभी आप बीसी को रन कर पाओगे। आपको अगर बीसी लेनी है तो यह जो बीसी है वो मोबाइल से भी हैंडल हो जाती है, मोबाइल से आप इस वाली बीसी को कंट्रोल कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि अगर आपने ये सारी चीजें कर ली तो अब आपको यहाँ पर बीसी पॉइंट लेने के लिए आपको क्या करना है। लेकिन आपको बीसी पॉइंट लेने से पहले आपको मैं यहाँ पर एक चीज क्लियर कर देता हूं कि अगर आप यहाँ पर जो NSDL Payment Bank है इसका अगर आप बीसी लेना चाहते हैं तो आप इसका बीसी तभी लें तो आप कस्टमर को मैनेज कर सकते हैं, क्योंकि यह जो बीसी है वो पूरी तरीके से डिजिटल है। क्योंकि इस वाली बीसी में आपको जितना भी काम मिलेगा वो पूरा डिजिटल मिलेगा। आप यहां पर देख सकते हो, यहां पर लिखा हुआ है a whole new way of digital banking, मतलब यह जो बैंक है वो पूरी तरीके से डिजिटल है। मतलब अगर आप इस वाले बैंक का बीसी भी ले लेते हैं तो आपको यहाँ पर इसका जो बीसी का काम मिलेगा वो पूरी तरीके से डिजिटल होगा। मतलब यहाँ पर बीसी का मतलब जैसे डिजिटल का मतलब यहाँ पर मैं आपको एक बार समझा देता हूं। जैसे आप यहाँ पर प्रोडक्ट पर क्लिक करोगे और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सेविंग अकाउंट का। सेविंग अकाउंट पर जैसे ही आप क्लिक करोगे, सेविंग अकाउंट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड आएगा। सिंपली आप इसको नीचे स्क्रॉल करोगे, नीचे स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर सेविंग अकाउंट का तो आपको ऑप्शन मिल गया। यहाँ पर आप किसी भी कस्टमर का सेविंग अकाउंट खोल सकते हो, वो भी जीरो बैलेंस फैसिलिटी के साथ। लेकिन आप उस वाले कस्टमर को यहाँ पर फिजिकल जो पासबुक होती है वो आप यहाँ पर रिक्वायर्ड नहीं कर पा पाओगे, मतलब अवेलेबल आप यहाँ पर नहीं कर पा पाओगे, क्योंकि यह जो बैंक है वो पूरी तरीके से डिजिटल है। अगर आप इस वाले बैंक में किसी भी कस्टमर का अकाउंट ओपन करते हो तो यहाँ पर आपको फिजिकल पासबुक नहीं मिलेगा। वो जो पासबुक है उसमें मोबाइल में एक एप्लीकेशन आता है NSDL Jiffy के नाम से, वो आप डाउनलोड करवाओगे कस्टमर के, उसके बाद वहीं पर आपको पासबुक का ऑप्शन मिल जाएगा, वहीं से आप पासबुक को मैनेज कर पाओगे। इसके अलावा यहाँ पर आपको फ्री का वर्चुअल डेबिट कार्ड देखने को मिलेगा। आप चाहो तो इसको ऑनलाइन भी आप फिजिकल मंगवा सकते हो, लेकिन आपको यहाँ पर पासबुक यहाँ पर फिजिकल नहीं मिलेगी। इसके अलावा यह जो अकाउंट है वो पूरी तरीके से डिजिटल है। जिस तरीके से पेटीएम पेमेंट बैंक होता है उसी तरीके से NSDL Payment Bank है और यह जो अकाउंट है वो पूरी तरीके से डिजिटल होता है। यहाँ पर जो आपका अकाउंट खुलता है उसमें आपको फ्री वर्चुअल डेबिट कार्ड भी मिलता है। इसके अलावा इस वाले अकाउंट में जो आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड मिलता है उसको आप अपने घर पर फिजिकल डेबिट कार्ड के रूप में भी मंगवा सकते हैं। इसके अलावा यह जो अकाउंट है वो पूरी तरीके से डिजिटल है, आप यहाँ पर देख सकते हो। इसके अलावा इस वाले अकाउंट में जितने तरीके के अकाउंट्स ओपन होते हैं वो आपको यहाँ पर पूरे यहाँ पर दिखाए जाते हैं। इसके अलावा आप नीचे देखोगे यहाँ पर जो भी अकाउंट ओपन होता है उसकी जो भी यहाँ पर फुल केवाईसी वगैरह है वो आपको कैसे करनी होती है। इसके अलावा यहाँ पर जो अकाउंट ओपन होते हैं उनकी लिमिट्स कितनी होती है वो भी आपको यहाँ पर नीचे बताई गई है। तो आपको यहाँ पर एक चीज ध्यान में रखनी है कि अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हो तो ग्रामीण क्षेत्र में अगर आप रहते हो और ग्रामीण क्षेत्र में रहकर अगर आप NSDL Payment Bank का काम लेना चाहते हो तो आप ग्रामीण क्षेत्र में रहकर इसको ना लें, क्योंकि मैं अपनी पर्सनल यहाँ पर एक्सपीरियंस आपको शेयर करूंगा, पर्सनल राय आपको शेयर करूंगा, क्योंकि आप हमारे सब्सक्राइबर हैं तो मैं आपको यहाँ पर गलत कोई रास्ता नहीं बताऊंगा। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं और आप ग्रामीण क्षेत्र में रहकर NSDL Payment Bank के साथ जुड़ना चाहते हैं और आप यहाँ पर कस्टमर को कन्विंस कर सकें कि यहाँ पर आप कस्टमर का अकाउंट ओपन करें और उनको समझा सके कि यहाँ पर पूरा जो प्रोसेस है वो डिजिटल है, आपको पास वगैरह नहीं मिलेगी, आपको एटीएम मिलेगा, आपको चेकबुक मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पर आपको फिजिकल किसी भी तरीके की हेल्प नहीं हो पाएगी, तो उसको आप अगर कन्विंस कर गए, कन्विंस कर सके, कस्टमर को समझा सके तो ही आप यहाँ पर ग्रामीण क्षेत्र में इसको ओपन करें। इसके अलावा अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं और शहरी क्षेत्र में तो आपको पता है ज्यादातर लोग आजकल पढ़े लिखे होते हैं, तो उनको पता है कि NSDL जो पेमेंट बैंक है वो पूरा डिजिटल है, आप उनको समझा सकते हैं। अगर आप उनको समझाएंगे तो वहां पर इसको समझ जाएंगे और आप उनको कन्विंस करवा पाएंगे। तो आप अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग, आप अपने अनुभव के अकॉर्डिंग, आप अपनी जो मैनेज कर रहे हो, आप कस्टमर को मैनेज कर पाओगे या नहीं कर पाओगे उसके अकॉर्डिंग आप NSDL Payment Bank का यहाँ पर सीएसपी लें, क्योंकि इस वाले सीएसपी में आपको किसी भी प्रकार के फिजिकल यहाँ पर जो हेल्प है वो आपको नहीं मिल पाएगी। यहाँ पर जो पूरा प्रोसेस रहेगा अकाउंट ओपनिंग वगैरह का वो पूरा यहाँ पर डिजिटल रहेगा। तो आप अगर शहरी क्षेत्र से हैं तो आप यहाँ पर ले सकते हैं, अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं, क्योंकि ज्यादातर जो गांव है, गांव के अंदर ज्यादातर लोगों को नॉलेज नहीं है डिजिटल मामले में, तो अगर आप उनको पास वगैरह नहीं दोगे तो वो यहाँ पर कंफ्यूज रहेंगे कि इसने कौन सा अकाउंट ओपन कर दिया या फिर कौन सा सिस्टम कर दिया कि ये हमें पासबुक ही नहीं दे रहा है। तो आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग इसको लें, मैं यहाँ पर आपको ये राय देता हूँ। इसके अलावा अब बात हो गई, ये सारी बातें यहाँ पर हो गई कि आपको यहाँ पर किस प्रकार से इसका जो प्रोडक्ट है वो आपको मिलेगा, कौन-कौन सी सर्विसेज मिलेंगी। अब बात करते हैं कि आपको यहाँ पर किस प्रकार से अप्लाई करना है। तो अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, आपको जिसका सीएसपी लेना है NSDL Payment Bank का, तो अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा कस्टमर केयर का, आपको यहाँ पर नीचे ऑप्शन मिल जाएगा कस्टमर ग्रीवेंस रिड्रेसल, आपको इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है, अपना मोबाइल नंबर डालना है, आपकी ईमेल आईडी डालनी है और यहाँ पर आपको लिखना है कि मैं NSDL Payment Bank का CSP लेना चाहता हूं, आपका नाम वगैरह आपको लिख देना है, आपकी लोकेशन लिखनी है कि मैं इस वाली लोकेशन में आपके बैंक का सीएसपी लेना चाहता हूं, मुझे इसका सीएसपी देने की कृपा करें, और उसके बाद सबमिट कर देना है। उसके बाद क्या होगा कि जो NSDL की टीम है वो आपसे कॉन्टेक्ट करेगी और अगर आपकी जो लोकेशन है वो उनको लगे कि इस वाली लोकेशन में NSDL Payment Bank का सीएसपी देना चाहिए तो वो NSDL Payment Bank का जो सीएसपी है वो आपकी लोकेशन पर आपको दे देगी। इसके अलावा यहाँ पर जितने भी डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रहेंगी वो कंपनी आपको फोन करके बता देगी। इसके अलावा आप चाहो तो डायरेक्ट अपनी कंपनी को आप खुद भी कॉल कर सकते हो। कॉल करने के लिए आपको ऊपर कॉल का सेक्शन दिया गया है और यहाँ पर कॉल का नंबर दिया गया है। आप यहाँ पर मंडे टू सैटरडे इस वाले नंबर पर 9 बजे से लेकर साढ़े छह बजे तक यहाँ पर कॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसका जो बीसी पॉइंट किस प्रकार से लिया जाएगा वो आपको यहाँ पर इस वाली कंपनी की तरफ से NSDL Payment Bank की तरफ से आपको बता दिया जाएगा, जो भी इसका डिपार्टमेंट होगा। इसके अलावा जो भी डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रहेंगी वो भी आपको यहाँ पर बता दी जाएगी। तो NSDL जो पेमेंट बैंक है उसके सारे डॉक्यूमेंट वगैरह प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद जैसे ही आप सबमिट करोगे उसके तीन से चार दिन के बाद आपका जो यहाँ पर बीसी पॉइंट है वो स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप यहाँ पर NSDL Payment Bank का बीसी पॉइंट लेना चाहते हैं तो आप किस प्रकार से ले सकते हैं उसका कंप्लीट प्रोसेस मैंने आपको समझा दिया है। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा अगर आपका किसी प्रकार का कमेंट हो, आपको किसी प्रकार की दिक्कत आ रही हो तो आप हमें नीचे कमेंट करके लिख सकते हैं, या फिर मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम और टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाकर डायरेक्ट आप हमें इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, क्योंकि जो भी हमें वहां पर डायरेक्ट मैसेज करता है हम उनका हंड्रेड परसेंट रिप्लाई देने की कोशिश करते हैं।